Hello everyone, welcome to DynamicStudy. तो जैसा कि आपको पता है कि हम institution of higher learning and education in ancient India पढ़ रहे हैं और इसमें हम टॉपिक कवर कर रहे हैं एंशिएंट universities के बारे में। तो बहुत सारी ऐसी universities हैं जिसको हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है। अभी हम बात करने वाले हैं Pushpagiri Vihara के बारे में। देखिए, जहाँ पर भी विहार वर्ड होता है वहाँ पे हमें ये समझ में आ जाता है कि बुद्धिस्ट सेंटर ऑफ लर्निंग रहा होगा और Pushpagiri Vihara भी one of the most prominent vihara था इंडिया का। ठीक है, यहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे बुद्धिस्ट स्कॉलर्स थे जो आए और जिन्होंने एजुकेशन ली। अब यहाँ पर बात आती है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि इंडिया में बहुत सारे ऐसे सेंटर ऑफ लर्निंग्स थे जो उस टाइम पे, इनफैक्ट हम कह सकते हैं कि अगर हम एंशिएंट इंडिया की बात करें तो हंड्रेड प्लस जो सेंटर ऑफ लर्निंग है उनको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बट जब भी हम मेजर या प्रोमिनेंट की बात करते हैं तो बेसिकली हम उन universities पे फोकस करते हैं जिनके बारे में कोई वेस्टर्न स्कॉलर या फिर कोई बाहर का स्कॉलर लिखा होता है अपनी बुक्स में, क्योंकि उससे क्या होता है कि चीज़ें डुअल चेक हो जाती हैं। और जब भी हम इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं तो वहाँ पर उसके लिए बेटर एविडेंस होता है कि ये चीज़ वहाँ पर रही होगी। ठीक है, तो ऐसा रहा है, ऐसा हमेशा रहा है कि जब हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट में कोई बात करते हैं तो चीज़ों को तभी प्रूव किया जा पाता है जब कोई वेस्टर्न कॉन्टेक्स्ट में उस चीज़ के बारे में बात की गई हो। तो सेम यही चीज़ इन सेंटर ऑफ लर्निंग के बारे में भी हुआ है। जिन जिन सेंटर ऑफ लर्निंग के बारे में किसी वेस्टर्न स्कॉलर ने या किसी बाहर के स्कॉलर ने लिखा हुआ है उनको रिकॉग्नाइज किया गया और बाकी जो नहीं, जिनके बारे में नहीं लिखा गया उनके बारे में हमने बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ा है और ना उनके बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अभी तक अवेलेबल है। तो इसी के लिए हम उन पर ही फोकस कर रहे हैं जिनके बारे में कहीं ना कहीं कोई डिस्क्रिप्शन है किसी वेस्टर्न, किसी फिलोसफर में या फिर किसी जो स्कॉलर्स रहे हैं, जैसे चाइनीज़ स्कॉलर्स ने अपनी बुक्स में मेंशन किया है। इसी में से Pushpagiri Vihara भी एक आपकी महावीर, महावीरा है जहाँ जिसके बारे में चाइनीज़ स्कॉलर्स ने लिखा था। तो जब चाइनीज़ स्कॉलर आए, काफ़ी सारे चाइनीज़ स्कॉलर थे जिन्होंने इंडिया में एजुकेशन ली और उसके बाद उन्होंने अपनी बुक्स में लिखा। अनफॉर्चुनेटली अगर हम बोलें तो हमारे यहाँ जो बुक्स थी वो टाइम टू टाइम डिस्ट्रॉयड हो गई और यही वजह है कि हमने uh, मतलब uh, हम नहीं ये चीज़ प्रूव कर पाए कि और कितने सेंटर ऑफ लर्निंग थे। कुछ ऐसी बुक्स थी जो चाइना में थी जो नहीं डिस्ट्रॉय हुई, जो अभी तक हैं और जिनको पढ़ा जाता है, जिन पे रिसर्च की गई और उसके बाद उनके बेसिस पे यहाँ पर लोकेशन को फाइंड आउट किया गया। अब एक चीज़ और समझने वाली है बात है कि जो चाइनीज़ स्कॉलर थे उन्होंने जब बुक लिखी तो उन्होंने अपने लैंग्वेज में बुक लिखी। अब यहाँ पर क्या आता है, यहाँ पर बात यह आती है कि हो सकता है जब उन्होंने बुक लिखी तो जो चीज़ें जैसे पुष्पगिरी के बारे में अगर हम बोलें तो हम उड़ीसा को ओडिशा बोलते हैं, ठीक है, लेकिन हो सकता है कि चाइना में ओडिशा को जो चाइनीज़ स्कॉलर है वो अपनी भाषा में कुछ और बोले हों। यही वजह है कि जो जो एरिया था जो उन्होंने मेंशन किया उसको हमेशा लेकर अलग अलग बातें होती रही हैं। और अगर आप देखोगे, आप किसी भी विहार या किसी भी यूनिवर्सिटी के बारे में पढ़ोगे तो आपको एक चीज़ बहुत कॉमन लगेगी, वो ये कि वो कहाँ पे एग्जैक्टली थी, जो पिन पॉइंट लोकेशन है उसको लेके अलग अलग सबकी मान्यताएं हैं, अलग अलग सबकी बिलीव्स हैं। जो बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है जिनकी जहाँ पे एक्सकवेशन हुआ और वहाँ पे जब उनको फाइंड आउट किया गया तो वहाँ पे इजीली सब कुछ मिला, जैसे nalanda, takshila ये हो गई, vikramshila, वहाँ पे तो मिल गया। बट जो जो universities ऐसी जहाँ जगह पर थी जहाँ पर उन universities के साथ साथ और भी कई सारे सेंटर ऑफ लर्निंग थे, जैसे हम Pushpagiri Vihara की बात करें तो जहाँ पर Pushpagiri Vihara था वहीं पे आसपास काफ़ी सारे सेंटर ऑफ लर्निंग्स भी बनाए थे। मतलब वो इतना बड़ा कॉम्प्लेक्स था कि जहाँ पर सिर्फ एक ही Pushpagiri Vihara ही नहीं था। Pushpagiri Vihara तो अपने आप में बहुत बड़ा एक सेंटर ऑफ लर्निंग था ही, बट उसके आसपास के एरिया में भी, मतलब अगर आप आ, कुछ हंड्रेड किलोमीटर्स की बात करें तो उन हंड्रेड किलोमीटर्स में और भी काफ़ी सारे सेंटर ऑफ लर्निंग थे। तो यही वजह है कि जब हम पिन पॉइंट लोकेशन लेते हैं तो वहाँ पे हमें इशू आने लगता है, क्योंकि काफ़ी सारे साइट्स हमको मिले, क्योंकि वहाँ पर अब जैसे उस टाइम पे जीपीएस तो होता नहीं था कि उन्होंने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड निकाल के बता दिया कि हाँ इस पॉइंट पे है, या अगर हम माने कि उस टाइम पे भी लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड निकाला जा सकता था, फिर भी ज़रूरी नहीं है कि चाइनीज़ स्कॉलर ने अपनी बुक में वो चीज़ मेंशन ही की हो। हो सकता है अगर हमारे पास इंडियन बुक्स होती तो हम इस चीज़ को आइडेंटिफाई कर पाते कि एग्जैक्टली कौन सी लोकेशन पे थी, बट हमारी बुक्स तो काफ़ी टाइम पे डिस्ट्रॉय कर दी करी गई टाइम टू टाइम, तो इसकी वजह से हमें एग्जैक्टली लोकेशन नहीं पता होता है। और यही वजह है जब भी आप इन एंशिएंट universities के बारे में पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ दिखेगा कि हर एक हर एक जो मतलब जो आपके आर्कोलॉजिकल जो डिफरेंट डिफरेंट आर्कोलॉजिस्ट रहे हैं उनकी अलग अलग राय हो सकती है हर एक लोकेशन को लेकर। बट ये बात प्रूव हो चुकी है कि ये जितने भी विहार हम कवर करेंगे वो सारे आपके जो चाइनीज़ स्कॉलर हैं या वेस्टर्न स्कॉलर्स हैं उनकी बुक्स में मेंशन्ड है और ये प्रोमिनेंट्स हैं। ठीक है, हम हंड्रेड से ज़्यादा है ancient centre of learning, but हम सबको नहीं कवर कर रहे हैं, हम जो मेन है उन्हीं को कवर कर रहे हैं जिनके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है और जिनके बारे में इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में भी बात की जाती है, उनके बारे में पढ़ा जाता है। तो चलिए फिर अब हम पुष्पगिरी का एक मैंने आपको एक जो इसका बैकड्रॉप है वो तो दे दिया कि क्या है इसका बैकग्राउंड। अब आगे हम डिटेल में बात करते हैं कि पुष्पगिरी कैसी विहार थी, क्या चीज़ वहाँ पढ़ाया जाता था और उसके साथ साथ इस कंट्रीब्यूशन क्या है indian ancient university में, इंडियन हायर एजुकेशन लर्निंग में, इसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जस्ट अ सेकेंड। तो देखिए ये है लोकेशन पुष्पगिरी की, ये उड़ीसा में है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। एक सेकेंड, Let me select pen. Okay, तो ये आपका पुष्पगिरी का एरिया है, ये उड़ीसा में पड़ता था। देखिए उड़ीसा में जहाँ पर ये पुष्पगिरी कॉम्प्लेक्स है, विहार है, कॉम्प्लेक्स मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि पुष्पगिरी में मैंने अभी आपको बताया कि तीन चार और विहार इससे रिलेटेड जो आसपास थे, ठीक है। तो ये जो एरिया था, ये जो पुष्पगिरी का एरिया था, ये एक हिल पे लोकेटेड था और वो जो हिल है वो उसको बोलते हैं कि वो मतलब बोलते थे ऐसा, उसका नाम इस तरह से डाला गया था जिसका मतलब था कि वो फूलों से भरी हुई थी। तो अगर आप देखोगे एंशिएंट universities की अगर आप बात करोगे तो दो तीन चीज़ें बहुत ही प्रोमिनेंट हैं अगर हम universities की बात करें। पहली बात तो ये कि वो हमेशा आसपास पानी के पास होती हैं। ये मैंने आपको बताया था कि कहीं पे रिवर होगा तो वहाँ पे वो होगा, कोई समुद्री एरिया है तो वहाँ पर यूनिवर्सिटी हो सकती है, वहाँ पे सेंटर ऑफ लर्निंग हो सकती है। तो इसका इसका मैंने आपको रीज़न भी बताया था कि पानी की कमी ना हो, जो लोग वहाँ पे पढ़ने आ रहे हैं उनकी ज़रूरतों को देखते हुए ऐसे यूनिवर्सिटी को बनाया गया था। दूसरी चीज़ ये है कि जब भी यूनिवर्सिटी को बनाया जाता था तो वो जो एरिया होता था जहाँ पर उनको बनाया जाता था वो कुछ ना कुछ मतलब उसकी अपनी खुद की इम्पोर्टेंस होती थी उस एरिया की। जैसे अगर हम बात करें तो nalanda है, takshila है, तो ये जब बनाई गई तो वहाँ पे उस टाइम पे बहुत बड़ी बड़ी सिटीज़ थी जहाँ पे इनको बनाया गया था। मतलब वो सिटीज़ अपने आप में खुद में नोन थी, ऐसा नहीं था कि nalanda की वजह से वो सिटी जानी जाए, वो सिटी खुद से नोन थी और इसके लिए उसको बनाया गया था ताकि उसका रीज़न ये भी हो सकता है कि दूर दूर के जो लोग हैं उनको उसके बारे में पता हो। इसी तरीके से पुष्पगिरी जो था विहार, उसको भी एक ऐसे हिल पे बनाया गया जो हिल खुद में काफ़ी फेमस था, खुद में काफ़ी ज़्यादा मतलब आप कह सकते हो कि प्रोमिनेंट था। तो ये उसका हिल, जो हिल है, हिल के ऊपर था ये, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो इस हिल को हम लगुंदी लगुंदी हिल बोलते हैं, ठीक है, जहाँ पर ये टॉप पे था। तो और ये बेसिकली कहाँ पे है, अभी आज की बात करें तो हम ये जजपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा में पड़ता है। अब पुष्पगिरी कौन से चाइनीज ट्रैवलर की राइटिंग में था, कौन से चाइनीज स्कॉलर की राइटिंग में था, तो एक ट्रैवलर थे जुआंग ये six zero two two six six four में आए हुए थे और उस टाइम पे इन्होंने अपनी जो राइटिंग्स थी उनमें इन्होंने इसके बारे में, पुष्पगिरी के बारे में मेंशन किया था। तो जैसे अब मान लीजिए चाइनीज़ ट्रैवलर हैं, स्कॉलर हैं, ये इन्होंने क्या किया, ये जगह जगह गए और उस टाइम पे जहाँ ये जा पाए। अब अगेन ये ज़रूरी नहीं है भाई, चाइना से कोई आएगा तो आपको पता है कि चाइना कहाँ है, ठीक है, तो चाइना से कोई आ रहा है तो कितना एरिया कवर कर सकता है या कितनी दूर जा सकता है। अगर वो अपनी पूरी लाइफ भी स्पेंड कर दे उस टाइम पे तो भी वो एकदम साउथ ऑफ इंडिया तक नहीं जा सकता है। तो उनकी राइटिंग्स में जो उन्होंने बताया उन्होंने किसके किसके बारे में बताया? उन्होंने सिर्फ जो ऊपर के मेन मेन लर्निंग सेंटर्स थे सिर्फ उनके बारे में बताया, ठीक है। सब जगह वो नहीं जा पाया और सबके बारे में उन्होंने नहीं लिखा, तब भी उन्होंने पाँच छः ऐसे जो सेंटर ऑफ लर्निंग थे उनके बारे में उन्होंने कवर किया। और उन्होंने पुष्पगिरी के बारे में भी बताया कि पुष्पगिरी जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट एक आ, मतलब विहार है, एक सेंटर ऑफ लर्निंग है, और उनके बारे में उन्होंने काफ़ी कुछ लिखा। यहाँ तक कि जब ये लोग लिखते थे तो उसके साथ साथ ये पूरा उसका डिस्क्रिप्शन देते थे कि कितने वहाँ पे स्तूप हैं, कितने कितने आपके वो हैं, मतलब पिलर्स हैं, कितना बड़ा है, कितने एकड़ में है, क्या क्या पढ़ाया जाता है, ये सारी चीज़ें वो अपनी बुक्स में लिखते थे। अब वहाँ पर अगेन सेम ही इशू है हर जगह कि जो उनकी लैंग्वेज होती थी वो चाइनीज़ में होती थी, जो उन्होंने बुक लिखी है वो चाइनीज़ में लिखी है। हो सकता है उनको दोनों लैंग्वेज आती हो ऑफकोर्स, तभी वो यहाँ पर आए और उन्होंने सारी चीज़ें समझी। बट जब वो चाइना गए तो उनको अपने लोगों को बताना था, इसलिए उन्होंने चाइना में लिखा, सॉरी चाइनीज़ में लिखा, मैंड्रिन में लिखा। तो अब यहाँ पर आप ये समझिए कि जो भी आपको जो आपको वर्ड्स मिलेंगे, जैसे उड़ीसा को उन्होंने कुछ और लिखा, पुष्पागिरी को कुछ और लिखा, फिर बाद में जब इसकी इसको पढ़ा गया, उस पर रिसर्च की गई उन बुक्स पे, तो उनको हमने ट्रांसलेट करके आइडेंटिफाई किया कि ये ये जो लोकेशन है यहाँ पे रही होगी, और उसी हिसाब से उस लोकेशन की, उस जगह की खुदाई हुई और फिर वो जो universities थी वो मिली, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो उन्होंने बताया कि ये जो, अब यहाँ पर देखिए आप, ये समझने वाली बात है, ललित ललितगिरी, रत्नागिरी, उदयगिरी, ये तीन साइट्स थी जो जजपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड थी। अभी मैंने आपको बताया कि जो वो एरिया था वो ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे सिर्फ एक ही विहार रहा हो, वहाँ पे और भी कई सारे सेंटर ऑफ लर्निंग थे। तो कौन कौन से सेंटर ऑफ लर्निंग थे वहाँ पे? वहाँ पे तीन और ग्रुप ऑफ मोनेस्ट्री साइट थी। जो ये मोनेस्टिक साइट होती थी, यहाँ पर भी पढ़ाई की जाती थी, पढ़ाया जाता था, और इनका नाम था ललितगिरी, रत्नागिरी एंड उदयगिरी। तो यहाँ पर इनके बारे में भी हम थोड़ा थोड़ा देख लेंगे आगे के वीडियो में। मैं कोशिश करूँगी कि एक वीडियो में इन तीनों के बारे में भी थोड़ा डिस्क्रिप्शन दूँ, बट यहाँ पर आपको सिर्फ ये समझना है कि ये भी पुष्पगिरी के आसपास हैं, ठीक है, और इनके बारे में बहुत ज़्यादा उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट ये भी आपके सेंटर ऑफ लर्निंग थे। अब वहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिली जब वहाँ पे उसका एक्सकवेशन हुआ उस साइट का जहाँ पे पुष्पगिरी है, वहाँ पे और क्या क्या मिला, तो वहाँ पे बहुत सारे स्कल्पचर्स स्कल्पचर्स मिले और उसके साथ साथ वहाँ पे बहुत सारी बिल्डिंग्स की रूइंस मिली, ठीक है, खंडहर मिले, स्तूप मिले बहुत बहुत साइज साइज के, और जो स्कल्पचर्स मिले उनको रिमूव करके अब म्यूजियम में डाला गया है ताकि वो अच्छे से उनको प्रिजर्व किया जा सके। उसके साथ साथ बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स मिले। एक चीज़ बहुत समझने वाली बात है कि उस टाइम पे टेराकोटा बहुत चलता था। टेराकोटा की पॉटरी आपको हर जगह मिल जाएगी, जितने भी एक्सकेवेशन साइट्स हैं एंशिएंट universities के, वहाँ पे टेराकोटा की पॉटरी मिली है। और टेराकोटा पॉटरी से पता चलता है कि वो टेराकोटा कौन से टाइम का रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी पुष्पगिरी में भी वो चीज़ मिली थी।
तो अगर जुआंगजैंग की बात करें हम तो ये जो पुष्पगिरी इन्होंने बताया अपना कि उन्होंने ये चीज़ इंडिकेट करी कि जो पुष्पगिरी है वो एक बुद्धिस्ट साइट का इम्पोर्टेंट बुद्धिस्ट साइट थी इंडिया की, ठीक है। उन्होंने अपनी राइटिंग में ये चीज़ लिखी और उन्होंने इसको किसके साथ साथ रखा, उन्होंने इसको nalanda, vikramshila, ओदंतपुरी, takshila एंड valabhi के साथ रखा। तो इसका मतलब ये होता है कि आपको पता है कि nalanda, vikramshila, ओदंतपुरी, takshila, valabhi कितने बड़े बड़े सेंटर ऑफ लर्निंग थे। अब उन्होंने अगर पुष्पगिरी को भी इसके साथ रखा है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर ऑफ लर्निंग रहा होगा। क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि वो आए भाई इतने दूर तो वो जा नहीं सकते थे, तो उन्होंने मेजर मेजर जगहों को कवर किया जो बहुत बड़ी बड़ी और बहुत फेमस जगहें थी, बहुत फेमस सेंटर ऑफ लर्निंग थे। तो उन्होंने सिर्फ इन पे जो बहुत बड़े सेंटर ऑफ लर्निंग थे उन पे काम किया। तो इससे इससे आपको पता चल सकता है कि पुष्पगिरी की क्या इंपॉर्टेंस रही होगी। और इसका टाइम क्या था, कब से कब तक ये फ्लोरिश किया, ये थर्ड से एलेवेंथ सेंचुरीज तक फ्लोरिश किया। अब हम बात करते हैं कि देखिए यहाँ पे मैंने कुछ और इन्फॉर्मेशन डाली है, आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें किस तरीके से मिली और क्या क्या चीज़ें वहाँ पे हैं। तो एक चीज़ और उन्होंने बोला था जुआंगजैंग ने कि दस स्तूप है पुष्पगिरी में। तो अभी तक सिर्फ हम एक ही डिस्कवर कर पाए हैं। अब उन्होंने दस स्तूप की बात बोली और बोला कि ओदरा, ठीक है, ओडरा, ओडरा का मतलब क्या है यहाँ पे, ओडरा मतलब ओडिशा। उन्होंने ओडिशा का नाम चाइनीज़ में, मैंड्रिन में ओड्रा लिखा था। तो उन्होंने बोला कि ओड्रा में दस स्तूप हैं। दस स्तूप का मतलब हो गया कि कई सारे सेंटर ऑफ लर्निंग हो गए पुष्पगिरी के आसपास, तो अभी तक एक ही मिला है, बाकी सबके बारे में मतलब और डिस्कवरी की जा रही है, ठीक है, उस एरिया में। और जब भी डिस्कवरीज की जाती हैं तो नए नए सेंटर ऑफ लर्निंग वहाँ पे मिलते हैं, नए नए आप कह सकते हैं कि विहार मिलते हैं वहाँ पे। और और उसको माना जाता है, उस पूरे एरिया को माना जाता है कि एक बहुत बड़ी बुद्धिस्ट एरिया था वो, मतलब बुद्धिस्ट आप कह सकते हैं कि महावीर का कॉम्प्लेक्स था वो वहाँ पे, ठीक है, महावीरा था वो। अब हम बात कर लेते हैं ये कि जो यहाँ पर आप ये देखिए, यहाँ पर 2000 में एक्सकवेशन हुआ था, ठीक है। उसके बाद वहाँ पे बहुत सारे आर्कोलॉजिकल आर्टिफैक्ट्स मिले थे, ठीक है। इसमें क्या क्या था, इसमें आपके पिलर्स थे, फ्रेगमेंट्री ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन के टेराकोटा सील्स थे, जैसे मैंने आपको बताया कि टेराकोटा पॉटरी मिलती थी, सील्स मिलती थी, उनसे बहुत सारी चीज़ें पता चल पाती थी। नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर मिले, ठीक है। और ऐसा माना जाता है कि ये स्तूप किसने बनाए थे, ये स्तूप बनाए थे मौर्यन एम्परर अशोका ने, ठीक है। अशोका ने ये सारे स्तूप को बनाया था। और ये बातें जो जो आपके स्कॉलर हैं जुआंगजैंग, उनकी बुक में भी है कि अशोका ने, बुद्धिस्ट वर्शिपर थे अशोका, उन्होंने ये चीज़ बनाई थी, ये पूरा स्तूप, पूरा ये जो कॉम्प्लेक्स था ये उन्होंने बनाया था। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन है पुष्पगिरी के बारे में। आप चाहें और ज़्यादा इसके बारे में पढ़ना तो आप इसको नेट पे और ज़्यादा डिटेल में पढ़ सकते हैं। जितना मैंने कवर किया है उतना सफिशिएंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Thank you so much, keep on watching and keep on learning.